बाई उस्तेना ने आज एर स्ट्राइक किया है वो उससे भी ज्यादा कड़ी तयारी के साथ जिसको आप कह सकते हैं तसली बक्ष कारवाई जिसके बाद ना तो कोई सुबूत मांगने की स्थिती में रहे और ना ही कोई इंकार करवाने की स्थिती में रहे ऐसी कारवाई आज भारत ने पाकिस्तान के अंदर घुसकर आतंकी ट्रेनिंग कैम्प पर की है जैसे मुहमद की कमर तो डाली है कैसे हुआ यह पूरा ओपरेशन आपको दिखा रहा आज तक कुर में नहीं हिए सफल्म कि एिवें आउ पारे, भारी फ्रफ्स नपक्राष परपड़हा है तो कि अ tearing總तaru है मेर मेर 7 कि खिवें कि ए 강सर यह सुट्ष सीधे तोर पर कहा जाए तो भारत ने न सिर्फ पुलवाना का बतला ले लिया है बलकि भारत ने पूरी दुनिया को एक मैसेज दे दिया है कि अब भारत जो है एक सॉफ्ट स्टेट नहीं है यानि कि हम बर्दाश्ट नहीं करेंगे अक्सर भारत के ओपर जो भी हमने हुआ करते थे कहा जाता था कि भारत एक सॉफ्ट स्टेट हो गया है इस देश के तमाम एक्सपर्ट आते थे स्टूडियोज में और कहा करते थे कि भारत एक सॉफ्ट स्टेट हो गया है कब एक्रसिप पॉलिशी होगी यहां पर जो तस्वीरे आपके सामने हैं जो स्क्रीन पर आप एनिमेशन के जरिये देख रहे हैं यह सारी तस्वीरे इस बात की बानगी हैं कि भारत ने ना सिर्फ मुहतोर जबाब दिया है बल्कि पूरी दुनिया में एक मेसेज दे दिया है यह देखें आप गॉलियर का एर बेस है करीब 90 के दशक में नबे के आखिर में मिराज का जो एर बेस है वो गॉलियर में है और वहां से यह सारे मिराज बलकि अलग अलग जगे से टेक आउफ करते हैं और सीधे यह कहा जाए कि यह सर्जिकल स्ट्राइक है तो बड़ा कम आखा जाएगा क्योंकि यह सर्जिकल स्ट्राइक नहीं है सीधे पाकिस्तान के अंदर घुसना क्योंकि बालकोट जिसका जिक्र हो रहा है अबोटबाद से करीब 20 किलोमीटर और अंदर पड़ता है वहाँ पर घुसकर और अबोटबाद आप मत गूलिए पाकिस्तान का आर्मी बेस है वहाँ पर अंदर घुसकर हमला करना अपने आपने एक बड़ी बात है हाँ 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 प्रवार इम्रोट उपार इजयर एक रहाँ आए रखार कर दोगी भी प्रावर कर दो प्रावर कर दो तो दो एक प्रावर के रहाँ कुछते हैं